आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है, what are the two important types of chemical bonds. तो important types of chemical bond समझते हैं यार। मेरे पास पहला केमिकल बॉन्ड होता है आयनिक बॉन्ड और दूसरा केमिकल बॉन्ड होता है कोवलेंट बॉन्ड। इन दोनों में एक basic डिफरेंस क्या है बताता हूँ। देखो, तो जो आयनिक बॉन्ड होता है ना, ये बनता है कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन। और कोवलेंट बॉन्ड बनता है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अब इसका क्या मीनिंग है देखो, पहले मैं आयनिक बॉन्ड समझाता हूँ। आयनिक बॉन्ड के लिए एक एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग, एक आयनिक कंपाउंड का जिसमें बॉन्ड बनता हो NaCl। अब ये NaCl कैसे बनता है देखो, मेरे पास Na है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 281। मेरे पास क्लोरीन है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 287। हमें पता है ये जो सोडियम है ये चाहता है कि इस एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर दे, राइट। ये क्या चाहता है कि इसके पास जो ये इलेक्ट्रॉन है ये इसको लूज कर दे या डोनेट कर दे किसी और को, ताकि इसके पास सिर्फ यही दो बचे। और अब देखो यहाँ पे कंप्लीट सेट है, ये भी शेल कंप्लीट, ये भी शेल कंप्लीट। और ये चाहता है कि यार कोई मुझे एक इलेक्ट्रॉन गेन करा दो, मुझे एक इलेक्ट्रॉन कोई लाके दे दो ताकि मेरा ये शेल कंप्लीट हो जाए। तो इसने कहा भाई तेरे को चाहिए, इसने कहा हाँ ले भाई मेरा रख ले, और क्या। तो सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे दिया। तो सोडियम के पास क्या चार्ज बचेगा, सोडियम हो जाएगा Na प्लस, क्योंकि इसने एक, एक नेगेटिव चार्ज लूज कर दिया तो बचेगा पॉजिटिव चार्ज। क्लोरीन के ऊपर चढ़ गया नेगेटिव क्योंकि इसने नेगेटिव चार्ज गेन करा है। पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं तो Na प्लस और Cl माइनस इस इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन के कारण जुड़ जाएंगे और ये बॉन्ड कहलाया आयनिक बॉन्ड। ठीक है, आप समझते हैं कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है। कोवलेंट बॉन्ड तो इसमें होती है शेयरिंग, इसमें यहाँ से पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन उठ के इसमें चला गया, पर इसमें ऐसा नहीं होता। देखो इसके लिए एग्जांपल लेते हैं हम कार्बन का। कार्बन के पास 2, 6, 2 और 4 ये कॉन्फ़िगरेशन होती है। ठीक है, तो ये क्या करता है, ये बोलता है देखो मैं पूरी तरीके से इलेक्ट्रॉन तो नहीं दूंगा, ठीक है, इसके लिए देना भी इजी नहीं होता क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर कंप्लीटली करने के लिए एनर्जी बहुत ज़्यादा लगती है और इतनी एनर्जी हम लोग नहीं प्रोवाइड कर सकते जनरली। ये रहा कार्बन, इसने कहा ये देखो ये रखे मेरे चारों इलेक्ट्रॉन जो वैलेंस शेल के हैं, कोई आओ और मेरे साथ शेयरिंग कर लो। तो यहाँ पे आता है हमारा हाइड्रोजन और बोलता है ठीक है भाई मैं तेरे साथ शेयरिंग करूँगा, और चार हाइड्रोजन आते हैं और हमें पता है हाइड्रोजन की वैलेंस शेल में एक एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो मैंने सबके साथ एक एक इलेक्ट्रॉन दिखा दिया। तो ये देखो अब हाइड्रोजन बोलता है इतना पार्ट मैं शेयर करता हूँ, इतना पार्ट मैं, इतना पार्ट मैं, इतना पार्ट मैं। नोटिस करो हर हाइड्रोजन के पास अब दो दो इलेक्ट्रॉन्स है, उसका काम हो गया क्योंकि हाइड्रोजन को डुप्लेट कंप्लीट करना होता है, वो स्टेबल हो गया। और इस कार्बन के पास भी देखो ये इस कार्बन की शेयरिंग का एरिया है। इस कार्बन को आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, बिल्कुल इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। पर कमाल की बात है कि इलेक्ट्रॉन ना तो कार्बन ने कंप्लीटली हाइड्रोजन को दे दिया, ना हाइड्रोजन ने कंप्लीटली कार्बन से ले लिया, ना अपना दिया। इन दोनों ने म्यूचुअली शेयरिंग कर ली उन इलेक्ट्रॉन्स की, राइट। तो ये होता है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनने वाला बॉन्ड, कोवलेंट बॉन्ड, और ऐसे डिनोट किया जाता है। ये जो मैंने आपको फॉर्मेशन दिखाई है ये सी एच फोर यानी कि मीथेन कंपाउंड की है। तो आई होप ये क्वेश्चन अब सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।